ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें नमस्कार महुफिरोज हास्मी विधान सबा चुनाओ का परचा चार अक्टूबर तक फार्म लाश्ट भरा जाएगा लेकिन इस बीच कलवा मुम्रा की अगर बात करें तो ये चुनाओ काफी एहम मोड ले रही है काफी टफ मानी जाएगी क्योंकि अब कलवा मुम्रा विधा कलवा मुम्रा से एकनास सिंदे विधान सबा चुनाओ लड़ सकते हैं चुनाओ लड़ने की रणीती बना रहे हैं अगर ऐसा हुआ एकनास सिंदे मुम्रा कलवा से चुनाओ लड़ेंगे तो एंसीपी को बड़ा जटका लग सकता है और ये विधान सबा चुनाओ काटे की तक कर देखने को मिलेगा जैसा कि हमने पहले ही बताया है पिछले दस सालों से आमदार जितेंदरावाट कलवा मुम्रा में राज कर रहे हैं दो बार चुनके आए हैं अगर यहीं पर एक नाज सिंदे जैसा कोई मजबूत कंडिडेट उतरता है तो यहां पर के सामने कोई मजबूत कंडिडेट अगर उतरता है तो ही जीत सकते हैं वरना जितेंदरावाट को हराना ना मुम्किन है और इसी के साथ समाज राजनीची से जुरी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे प्रहाट हैं